जो कुछ है सब ईश का। संसार में हर प्राणी मैं और मेरा की भावना से ग्रस्त है। प्राणी में एहंकार एवं स्वार्थ की भावना ठीक नहीं। ईश्वर ने हमें बहुत कुछ दिया है। हमारे पास जो कुछ है सब उसी का है। फिर एहंकार कैसा? अते त्याग और समर्पन की भामना रखते हुए प्राप्त वैभव का भोग करो, तन, मन, धन सब उसी का है, जो प्राप्त है इसे इश्वर की कृपा का पसाद मानो, तो आईए जो कुछ है सब इश्वर का गायन और प्रायन करते हैं. प्रमंकार का शिग्र भाव तू त्याद मित्रा कंद्रा छोड़ कर जाग जाग नरजाद तेरा मेरा नहा करो बदलो शिग्र सवफाद साई कहते हैं हमें गत अहम का भाव अहम भाव का चरण देगा तुझ को त्राप्त दिस पर तुझे विमान है उसका क्या विश्वाद आज तुझे जो प्रात है ताका उसका इश उसकी गिरपा से हुआ उचा ते राशी पीशी क्रिपा से ही मिला तुझको धन समान सुत्मित नारी संवदा तुक का हर सामान हित कर तेरे बास ते ना कर मैं का नार तुझे जो पूच हुआ समझो इश प्रफात जाग भावना से करो तुझको का भूँ अतिशे लाल चना करो बुरा बहुत यहरो जन जन के मन में फले धन संपद अर्मान पुत कट इच्छा ही करे मानव का नुक्लान दिया उसी ने है हमें यह जीवन अनमोल कहा नहीं उसने कभी अपने मुख को भोल चाहे मुखी मान के चाहे ज़परबाड दिया तुने जगदीश ने चाहे दिल्याकाड दीश पुत्र है हम सभी बैठे उसकी गूद उसकी ही खश्वर से सब के मन में मोद अपना अपना जो कहे जूटी उसकी शान काया धी अपनी नहीं कितना निश्चित मान शनक प्राक्ति परणा करो तिलबर भी अभी मान बस कुछ उपल की धूप ये खलता फिर दिन मान दिया तुझे जो इश ने करूँ सको स्विकार उनकी किरपाखा करो व्यक्त उन्हे आभार जितना देना था दिया उसने आशिरवाद तेरी किस्मत था मिला तुझे को क्रिपा प्रसाद अल्प काल के वास ते मिला तुझे यह यो इश्वर क्रिपा प्रसाद का कर ले तब तक भोग कर ले तब तक भोग